हेलो Umang batch के प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? जी सर, हमें आपकी आवाज आ रही है। बच्चों क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं? नहीं सर, हम आपको नहीं देख पा रहे हैं। अरे आप लोग मुझे नहीं देख पा रहे हैं, ये तो गड़बड़ है। अच्छा अब देखिए, क्या अब आप लोग मुझे देख पा रहे हैं? जी सर, अब हम आपको देख पा रहे हैं। तो बच्चों आखिर क्या हुआ ऐसा कि जो आप मुझे पहले नहीं देख पा रहे थे वो अब आप मुझे देख पा रहे हैं। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर आपने लाइट्स ऑन कर दी, आपने लाइट्स ऑन कर दी, इस वजह से आप हमें दिखने लगे। पहले लाइट्स ऑफ थी, इस वजह से आप हमें नहीं दिख रहे थे। तो बच्चों आप लोग समझ तो गए होंगे आज हम क्या करने वाले हैं। आज हम आपका चैप्टर Light पढ़ने वाले हैं, पूरा चैप्टर Light डिस्कस करने वाले हैं इस क्लास में। जैसा कि बच्चे डिमांड्स कर रहे थे कि सर Light पढ़ाइए, Light पढ़ाइए, हमारे एग्जाम में Light आने वाला है। तो बच्चों आपका इंतजार खत्म हो गया, आज हम आपका पूरा Light चैप्टर इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों बात कर लेते हैं हम बात कर लेते हैं Light के बारे में कि आज हम किन किन बातों पर डिस्कस करेंगे, किन किन पॉइंट्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो बच्चों वो ये हैं आपके पॉइंट्स जो आज हम सीखने वाले हैं, जो आज हम पढ़ने वाले हैं। पहले हम पढ़ेंगे Light क्या होता है, Light की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, फिर हम बात करेंगे reflection के बारे में, reflection क्या होता है, लॉज ऑफ reflection क्या होते हैं, उन्हें हम डिटेल में समझेंगे एग्जाम्पल के थ्रू। फिर हम बात करेंगे Kaleidoscope क्या होता है, वर्किंग क्या होती है उसकी, ओके। फिर हम बात करेंगे ह्यूमन आई के बारे में, ह्यूमन आई के बारे में बात करेंगे, उसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे ह्यूमन आई की केयर कैसे की जाती है, और फिर लास्ट में हम बात करेंगे ब्रेल सिस्टम के बारे में, ब्रेल सिस्टम क्या होता है। तो बच्चों ऐसे लोग जो कि देख नहीं पाते हैं उन लोगों के पढ़ने के लिए भी एक सिस्टम है जिसे हम ब्रेल सिस्टम कहते हैं, उसे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बच्चों ये हैं आज के हमारे पॉइंट्स जिन पर हम बातें करेंगे, जिनको हम डिस्कस करेंगे और जिनको इस क्लास के बाद हम पूरा कंप्लीट अच्छे तरीके से सीख जाएंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। अपने रूम की लाइट्स ऑन कर लीजिए, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगेंगे उनको नोट डाउन कीजिए। और इसलिए आपको नोट डाउन करना है, इसलिए आपको ध्यान से चीजें सुनना है, क्योंकि लेक्चर के बीच-बीच में मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछने वाला हूं। तो जैसे ही क्वेश्चन आए आपकी स्क्रीन पर, वीडियो को पॉज कर दीजिए और कमेंट में आपका आंसर कीजिए और उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाइए। फिर आप देखिए कि क्या आपने जो चीजें पढ़ी हैं वो आप बता पा रहे हैं या नहीं। ओके बच्चों, तो चलते हैं आगे, चलते हैं आगे।
तो देखिए यहां पर सबसे पहली चीज, what is light? Light क्या होती है? बच्चों मैंने यहां पर लाइट की डेफिनेशन लिख रखी है। बच्चों यहां पर मैंने लाइट की डेफिनेशन लिख रखी है। क्या आप सभी को लाइट की डेफिनेशन दिख रही है? दिख रही है? नहीं दिख रही है। क्यों नहीं दिख रही है, क्या आप मुझे बताएंगे? बच्चों इसलिए नहीं दिख रही है क्योंकि यहां पर अभी अंधेरा है, यहां पर अंधेरा है, यहां पर लाइट नहीं है, यहां पर लाइट एब्सेंट है। पर अब हम क्या करेंगे, हमें यहां पर डेफिनेशन तो देखनी है, देखनी है कि लाइट की डेफिनेशन क्या होती है। तो बच्चों उसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर उजेला करेंगे, हम लाइट लेके आएंगे। तो ये देखिए हम यहां पर एक टॉर्च लेके आते हैं। हमने एक टॉर्च लिया, इस टॉर्च को जैसे ही हम ऑन करेंगे यहां पर जो भी डेफिनेशन लिखी हुई है वो आप सभी को दिखने लगेगी। हमने इस टॉर्च को ऑन कर दिया, हमने इस टॉर्च को ऑन कर दिया और जैसे ही हमने इस टॉर्च को ऑन किया हमें लाइट की जो डेफिनेशन पहले नहीं दिख रही थी वो दिखने लगी, क्योंकि लाइट एब्सेंट थी और जैसे ही लाइट यहां पर इंसिडेंट हुई हमें वो चीजें दिखने लगी। इसका मतलब लाइट है क्या? Light is a form of energy. जैसे कि हीट एनर्जी है, केमिकल एनर्जी है, न्यूक्लियर एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, वैसे ही लाइट भी एक एनर्जी का फॉर्म है। लाइट भी एक एनर्जी का फॉर्म है। जैसे बच्चों आप अभी आप जिस रूम में बैठ के पढ़ रहे हैं वहां पर आपने बल्ब, आपके रूम का जो बल्ब है वो ऑन है, वो आपको लाइट एनर्जी दे रहा है। कैसे दे रहा है? आपने जैसे ही स्विच ऑन किया वहां से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हुई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट हुई, जो आपके बल्ब के अंदर फिलामेंट लगा हुआ है उस फिलामेंट की हीट एनर्जी में, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से वो जो बल्ब का फिलामेंट है वो हीटअप हुआ और हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। यानी पहले जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी थी वो बच्चों कन्वर्ट हो गई हीट एनर्जी में, और हीट एनर्जी जैसे ही फिलामेंट बहुत ज्यादा हीटअप हुआ अब वो अपनी एनर्जी को क्या करने लगा, लाइट के फॉर्म में कन्वर्ट करने लगा। यानी हीट एनर्जी से फिर लाइट एनर्जी में कन्वर्जन हो गया। यानी ये सब क्या है, एनर्जी के फॉर्म है। Light is a form of energy which produce the sensation of vision in our eyes. यानी बच्चों अगर लाइट नहीं होगी तो हम अपने आसपास की चीजों को नहीं देख पाएंगे। अभी लाइट है इस वजह से आप मुझे देख पा रहे हैं। लाइट की वजह से हम अपने आसपास के बिल्डिंग, घर, पहाड़, जो भी चीजें हमको दिखती हैं उन सबको हम देख पाते हैं लाइट की एब्सेंस में। इसीलिए बच्चों रात में क्या होता है, अंधेरे में हमें चीजें नहीं दिखाई देती हैं क्योंकि तब लाइट एब्सेंट होती है। जब लाइट होगी तो हमें वेरियस चीजें दिखती हैं, यानी लाइट हमारी आंखों में सेंसेशन ऑफ विजन प्रोड्यूस करता है। तो बच्चों आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा लाइट क्या है। लाइट एक एनर्जी का फॉर्म है जो कि हमारी आंखों में सेंसेशन ऑफ विजन प्रोड्यूस करता है और लाइट की हेल्प से हम चीजों को देख पाते हैं। ओके, ये तो हो गई बात लाइट के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं लाइट की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में। लाइट की प्रॉपर्टीज के बारे में चलिए बात करते हैं बच्चों, पहली प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी लाइट की क्या होती है। तो बच्चों लाइट की जो पहली प्रॉपर्टी होती है वो ये होती है कि लाइट जो है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, जिसे हम rectilinear, rectilinear propagation of light भी कहते हैं। लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, जिसे हम रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन ऑफ लाइट भी कहते हैं। ये पहली प्रॉपर्टी होती है लाइट की। दूसरी प्रॉपर्टी के बारे में अगर हम बात करें बच्चों, तो जो लाइट की स्पीड होती है और जो साउंड की स्पीड होती है उसमें क्या रिलेशन होता है। यह है बच्चों लाइट की स्पीड, लाइट की स्पीड, ओके, यानी हम इसे कहेंगे speed of light, speed of light, और ये है speed of sound, speed of light and speed of sound. अब बच्चों इसमें क्या रिलेशन होता है, स्पीड ऑफ लाइट और स्पीड ऑफ साउंड में क्या रिलेशन होता है? तो बच्चों रिलेशन ये होता है कि जो स्पीड ऑफ लाइट होती है वो स्पीड ऑफ साउंड से ज्यादा होती है। सर आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं? तो सर बच्चों मैं ऐसा इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि मेरे पास एग्जाम्पल है। क्या है एग्जाम्पल बताइए? ठीक है बता देता हूं मैं। तो बच्चों देखा होगा आपने, जब बिजली कड़कती है, बिजली कड़कती है तो जो लाइटनिंग होती है, जो बिजली कड़कती है वो पहले आपको दिखाई देती है और उसके, उसके कुछ सेकंड बाद वो आपको सुनाई देती है। ऐसा क्यों होता है बच्चों? क्योंकि जो लाइट की स्पीड होती है वो ज्यादा होती है साउंड की स्पीड से, तो जब बिजली कड़कती है तो वो पहले आपको दिखाई देगी, क्योंकि जो लाइट वहां पर प्रोड्यूस हो रही है, जो लाइट वहां पर प्रोड्यूस हो रही है वो आपकी आंखों तक पहले पहुंचती है, जबकि जो साउंड वहां पर प्रोड्यूस हो रहा है वो आपके कानों तक पहुंचने में उसको ज्यादा समय लगता है, क्योंकि स्पीड ऑफ साउंड स्लो होती है as compare to speed of light. ठीक है, अब तो मानेंगे आप मेरी बात, अब तो आप मेरी बात मानेंगे ना। अब, अब, अब आपने जब मेरी बात मान ही ली है तो अब मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछ लेता हूं। क्या है वो? स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है ये मुझे बताइए आप, और स्पीड ऑफ साउंड कितनी होती है ये भी बताइए। अब जब मैंने आपने मुझसे पूछा सर एग्जाम्पल बताइए, मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिया कि speed of light speed of sound से क्यों ज्यादा होती है। तो अब, अब मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताइए स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है और स्पीड ऑफ साउंड कितनी होती है। चलिए चलिए आगे चलते हैं अगली प्रॉपर्टी पर, अगली प्रॉपर्टी पर जो कि ये है कि बच्चों हम किसी भी ऑब्जेक्ट को तब ही देख पाते हैं जब किसी लाइट सोर्स से, यहां पर ये एक लाइट सोर्स है, जब किसी लाइट सोर्स से लाइट रे इंसिडेंट होती है, जब किसी लाइट सोर्स से लाइट रे इंसिडेंट होती है किसी ऑब्जेक्ट पर और उस ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होने के बाद वो लाइट रे रिफ्लेक्ट होके जब हमारी आंखों तक आती है, तभी हम किसी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं, तभी हम किसी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। अब बच्चों यहां पर देखिए, ये एक लाइट सोर्स है, इससे ये लाइट रे इंसिडेंट हो रही है, ये इंसिडेंट रे है, ये इंसिडेंट रे है। जब ये इंसिडेंट रे इस ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट हो रही है और इस ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट बैक होकर हमारी आंखों तक आ रही है, तभी हम इस ऑब्जेक्ट को देख पा रहे हैं। अब बच्चों यहां पर, यहां पर हम बात करें तो ये एक लाइट सोर्स है जो कि खुद ही लाइट प्रोड्यूस कर रहा है। तो क्या सारे सोर्स ऐसे होते हैं जो खुद लाइट प्रोड्यूस करते हैं? तो नहीं बच्चों, वो सोर्स, वो सोर्स जो कि खुद लाइट प्रोड्यूस करते हैं उन्हें हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, उन्हें हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। अब ऐसे कौन से सोर्स हैं? तो बच्चों जो सन है हमारा, सन, सन क्या है? एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, क्योंकि वो खुद लाइट प्रोड्यूस करता है, इस वजह से वो हमें दिखता है। तो ऐसे ऑब्जेक्ट, ऐसे ऑब्जेक्ट जो खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करते हैं, बल्कि जब उन पर लाइट किसी लाइट सोर्स से यानी किसी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से लाइट इंसिडेंट होती है और इंसिडेंट होके जब वो रिफ्लेक्ट बैक होके हमारी आंखों तक जाती है, तब हम उन ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। और ऐसे ऑब्जेक्ट जो कि खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करते हैं उन्हें हम कहते हैं non luminous object, non luminous object. जैसे कि इस एग्जांपल में अगर हम बात करें बच्चों, तो ये क्या है? ये है सन जो कि खुद लाइट प्रोड्यूस करता है, खुद लाइट प्रोड्यूस करता है, तो ये एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होगा, ये एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होगा क्योंकि ये खुद लाइट प्रोड्यूस कर रहा है, यानी इससे लाइट रेज डायरेक्ट हमारी आंखों तक आएंगी, इससे लाइट रेज डायरेक्ट हमारी आंखों तक आएंगी और हम सन को देख पाएंगे। पर अगर हम बात करें बच्चों इस पेंसिल की, इस पेंसिल की, तो ये क्या है? ये, ये एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, ये एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है क्योंकि ये खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, ये लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है। जब इस ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट सन से लाइट रे इंसिडेंट होती है इस पेंसिल पर, तो ये पेंसिल इस लाइट रे को रिफ्लेक्ट करता है, इसकी वजह से हमें ये पेंसिल दिख रही है। तो ये एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, जबकि सन एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। ओके बच्चों, अगली प्रॉपर्टी की बात करते हैं हम लाइट की। तो अगली प्रॉपर्टी ये है कि जब किसी ऑब्जेक्ट पर, जब किसी ऑब्जेक्ट पर लाइट रे इंसिडेंट होती है और वो ऑब्जेक्ट लाइट रे को पास नहीं होने देता है, यानी वो क्या होता है? ओपेक होता है। वो ओपेक होता है तो क्या होता है? शैडो फॉर्मेशन होता है। यानी बच्चों अगर कोई ऑब्जेक्ट है, लाइट रे पास हो रही है, वो ऑब्जेक्ट लाइट को पास नहीं होने दे रहा है, तब शैडो फॉर्मेशन होता है। जैसे कि यहां पर बच्चों ये क्या है?
ये एक ट्री है, ये एक ट्री है, यहां से सोर्स से लाइट रेज आ रही हैं, पर इस ट्री ने लाइट रेज को ब्लॉक कर दिया, जिसकी वजह से इस ट्री की शैडो फॉर्म हो गई। यानी जब लाइट रे ब्लॉक होती है तो उस लाइट रे की वजह से, जब ब्लॉक होती है तो उस ऑब्जेक्ट का जो कि लाइट रे को ब्लॉक कर रहा है उस ऑब्जेक्ट की शैडो फॉर्म हो जाती है। तो ये थी बच्चों अगली प्रॉपर्टी लाइट रे की। चलिए आगे चलते हैं। Properties of light, जो चीजें अभी आपको बताई हैं वही चीजें लिखी हैं। पहली कि light travels in straight line, जिसे हम रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन ऑफ लाइट भी कहते हैं। Light travel much faster than sound. Light जो है वो साउंड की स्पीड से ज्यादा तेज होता है, बहुत तेज होता है बल्कि मैं कहूं तो। तो हमने अभी एक एग्जांपल भी देखा था, जब लाइटनिंग होती है, बिजली कड़कती है, तो हमें पहले वो दिखाई देती है और कुछ समय बाद वो हमें सुनाई देती है, क्योंकि लाइट की स्पीड ज्यादा होती है as compare to speed of sound. अगली प्रॉपर्टी जो हमने पढ़ी कि हम ऑब्जेक्ट्स को तभी देख पाते हैं जब वो लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं और वो हमारी आंखों तक पहुंचता है। यानी हमें अगर किसी चीज को देखना है तो हमारी आईज ठीक होनी चाहिए और उसके साथ-साथ लाइट की प्रेजेंस भी होनी चाहिए। अगर लाइट नहीं होगी तो हम चीजों को नहीं देख पाएंगे। Shadow are form when light is blocked, यानी शैडो कब फॉर्म होता है? जब लाइट ब्लॉक हो जाती है। जैसा कि हमने देखा था पिछले एग्जांपल में, लाइट रे ब्लॉक हो गई, इस वजह से शैडो का फॉर्मेशन हुआ। अगली प्रॉपर्टी जो हमने ऑलरेडी पढ़ी है, लाइट क्या है? लाइट एक एनर्जी का फॉर्म है, जैसे कि हीट एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी और सोलर एनर्जी। तो बच्चों ये थी कुछ प्रॉपर्टीज लाइट की जो कि हमने डिस्कस कर ली हैं। आगे चलते हैं और आगे चलते हैं और अब हम देखते हैं व्हाट मेक्स थिंग विजिबल, यानी आखिर ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से हमें चीजें दिखती हैं। तो बच्चों हमने पढ़ा एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होता है जो कि लाइट प्रोड्यूस करता है और एक होता है नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जो लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है। तो बच्चों अगर हमारे पास ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, अगर हमारे पास ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है और हमें उस ऑब्जेक्ट को देखना है तो उसे हम देखेंगे, क्योंकि जो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है वो लाइट को एमिट करते हैं, जबकि जो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हैं वो लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं। इसका मतलब है कि जो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हैं बच्चों उन्हें तो हम डायरेक्टली देख सकते हैं क्योंकि वो लाइट को एमिट करेंगे और वो लाइट हमारी आंखों तक डायरेक्ट आएगी, जिसकी वजह से हम उन्हें देख पाएंगे। वहीं अगर हम बात करें नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट की, तो उन पर जब किसी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से लाइट रे इंसिडेंट होती है तो वो लाइट रे को रिफ्लेक्ट करते हैं हमारी आंखों तक, और जैसे ही वो लाइट रे वहां से रिफ्लेक्ट होके हमारी आंखों तक आती है हम उस नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। जैसे कि बच्चों हम बात करें मून की, तो मून क्या है? मून एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। मून एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है जिसकी खुद की लाइट नहीं होती है, यानी बच्चों मून खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है। फिर हम मून को कैसे देख पाते हैं? तो बच्चों जब सन से लाइट रे जाती है मून पर, वो मून क्या करता है, उस लाइट रे को रिफ्लेक्ट करता है, और जब मून से रिफ्लेक्टेड राइट लाइट रे हमारी आंखों तक आती है तब हम मून को देख पाते हैं, तब हम मून को देख पाते हैं। इसका मतलब अगर हमें चीजों को देखना है तो एक लाइट सोर्स होना चाहिए। वो लाइट सोर्स जब किसी ऑब्जेक्ट पर लाइट रे इंसिडेंट करता है, वो ऑब्जेक्ट उस इंसिडेंट लाइट को इंसिडेंट लाइट को रिफ्लेक्ट बैक करता है हमारी आंखों तक, तब हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। अब बच्चों ये जो लाइट रे सन से आ रही है इस ऑब्जेक्ट पर, इसे हम कहेंगे इंसिडेंट रे, इसे हम कहेंगे इंसिडेंट रे। और ऑब्जेक्ट से ये जो लाइट रे हमारी आंखों तक जा रही है, इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे, इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे। तो बच्चों ये होती है कंडीशन किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने की, किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने की। एक लाइट सोर्स तो होना ही चाहिए, तभी हम किसी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। ओके, अब बच्चों ये जो चीजें मैंने आपको बोली वही चीजें यहां पर लिखी हुई हैं। When a light from an object enter in our eye, यानी बच्चों क्या होता है, जब किसी ऑब्जेक्ट से लाइट हमारी आंखों में एंटर होती है तब हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। अब वो लाइट रे एमिट भी हो सकती है और रिफ्लेक्ट भी हो सकती है। अगर ऑब्जेक्ट हमारा ल्यूमिनस होगा तो लाइट रे एमिट होगी, और अगर ऑब्जेक्ट हमारा नॉन ल्यूमिनस होगा तो लाइट रे क्या होगी बच्चों, रिफ्लेक्ट होगी, रिफ्लेक्ट होगी, जिसकी वजह से हम उसको देख पाएंगे। और लाइट रे जो कि स्ट्राइक करती है सरफेस से उसे हम कहते हैं इंसिडेंट रे, जबकि वो लाइट रे जो कि ऑब्जेक्ट से स्ट्राइक होके हमारी आंखों तक आती है उसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, उसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। तो बच्चों ये थी कंडीशन जिसकी वजह से हम चीजों को देख पाते हैं, what makes things visible. Okay, आगे चलते हैं बच्चों। अब आपके लिए एक क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन अभी आपने बड़े ही ध्यान से सुना होगा, सारी चीजों को देखा होगा, हमने सब कुछ पढ़ लिया है। अब जो हमने पढ़ा है उसी में से आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है। बच्चों आपको एग्जाम्पल बताना है, आपको एक एक एग्जाम्पल बताना है। एक एग्जाम्पल बताना है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट का और एक एग्जाम्पल बताना है नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट का। बच्चों हमने पढ़ा ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है, वो ऑब्जेक्ट जिसकी खुद की लाइट होती है, और नॉन ल्यूमिनस वो ऑब्जेक्ट जिसकी खुद की लाइट नहीं होती है। तो अब आपको मुझे इन दोनों के एक एक एग्जाम्पल बताने हैं और वो एग्जाम्पल नहीं बताने हैं जो मैं आपको बता चुका हूं, वो एग्जाम्पल नहीं बताने हैं, उससे कुछ अलग एग्जाम्पल बताना है। तो बच्चों ये है आपका क्वेश्चन। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं। अब हम पढ़ते हैं laws of reflection. Laws of reflection क्या होता है? तो बच्चों इसको बड़े ही ध्यान से देखिए, समझते हैं हम, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं और उससे हम समझते हैं। देखिए सबसे पहले हम बच्चों क्या लेते हैं, एक सरफेस लेते हैं। ये क्या है? ये एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ये एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। ऊपर से क्या है, ये पॉलिश्ड है और स्मूथ है। नीचे से हमने इसे पेंट कर दिया है, नीचे से हमने इसे पेंट कर दिया है। तो ये वाली जो सरफेस है ये अब रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, सिर्फ ऊपर वाली सरफेस क्या करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी। ऊपर वाली सरफेस स्मूथ और प्लेन है। तो बच्चों ये एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। हम इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और इस लाइन को हम कहते हैं नॉर्मल। इस लाइन को हम कहते हैं नॉर्मल। हमने क्या किया बच्चों, एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस लिया, उस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ कर लिया जिसे हम कह रहे हैं नॉर्मल। अब बच्चों क्या होगा, जब किसी लाइट सोर्स से, जब किसी लाइट सोर्स से इस सरफेस पर लाइट इंसिडेंट होगी, जब इस लाइट सोर्स से इस सरफेस पर लाइट रे इंसिडेंट होगी तो क्या होगा, तो क्या होगा। अब उससे पहले ये जो लाइट रे इंसिडेंट हो रही है इस लाइट सोर्स से इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर, इससे हम कहेंगे इंसिडेंट रे। इस रे को हम कहेंगे इंसिडेंट रे, क्योंकि ये लाइट सोर्स से इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर आ रही है। अब क्या होगा बच्चों, जैसे ही ये लाइट रे इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर इंसिडेंट हुई, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस इस लाइट रे को बेंड कर देगा और अब ये उसी मीडियम में वापस चली जाएगी, उसी मीडियम में वापस चली जाएगी। अब ये जो लाइट रे है बच्चों, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे। ये इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे। क्या हुआ, लाइट रे आई लाइट सोर्स से इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर इंसिडेंट हुई और इंसिडेंट होने के बाद वो वापस उसी मीडियम में चली गई, जिसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे। अब बच्चों यहां पर जो एंगल बन रहा है इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में, उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। यानी angle between normal and incident ray is known as angle of incidence. वहीं अगर हम बात करें angle between normal and reflected ray is known as angle of reflection. यानी बच्चों इन दोनों के बीच में, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के रे के बीच में जो एंगल बन रहा है उसे हम कहेंगे एंगल ऑफ reflection, जबकि नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल बन रहा है उसे हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। आई क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, और आर क्या है, एंगल ऑफ reflection. तो बच्चों reflection समझ में आया, जब किसी रिफ्लेक्टिंग सरफेस से एक लाइट रे आके इंसिडेंट होगी तो वो उसी मीडियम में वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, और जहां पर लाइट रे आके इंसिडेंट होती है अगर वहां से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें उस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर, तो उस परपेंडिकुलर को हम कहते हैं नॉर्मल। तो बच्चों यहां तक ये चीजें समझ में आ गई, reflection क्या हो गया, जब किसी रिफ्लेक्टिंग सरफेस से लाइट रे इंसिडेंट होती है तो वो सेम मीडियम में वापस बैक हो जाती है, उसे हम कहते हैं reflection, या फिर हम कह सकते हैं bouncing back, bouncing back of light, bouncing back of light.
भी क्या होता है? reflection होता है। क्योंकि यहां पर आप देखिए लाइट रे आ रही है, इस सरफेस से टकरा के वापस बाउंस बैक हो जा रही है, तो bouncing back of light is known as reflection. अब हम बात कर रहे हैं laws of reflection. Laws of reflection क्या होते हैं? तो बच्चों जो फर्स्ट लॉ ऑफ reflection होता है, फर्स्ट लॉ ऑफ reflection होता है वो ये कहता है कि angle I is equals to angle R. इसका मतलब angle of incidence is always equal to angle of reflection. यानी बच्चों जितना एंगल ये बन रहा है और जितना एंगल ये बन रहा है, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के इक्वल हैं। Angle of incidence is always equal to angle of reflection. ये होता है first law of reflection. First law of reflection बच्चों ये रहा, angle of incidence is always equal to angle of reflection. Second law of reflection क्या कहता है बच्चों? सेकंड लॉ ऑफ reflection ये बोलता है कि the incident ray, reflected ray and normal, incident ray, reflected ray and normal all lie in the same plane. यानी ये तीनों, ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करते हैं, यानी ये तीनों एक ही प्लेन में होते हैं। कौन तीनों? इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये तीनों एक ही प्लेन में रहते हैं। तो बच्चों ये हैं दो लॉ, लॉज ऑफ reflection. पहला लॉ ये बोलता है कि angle of incidence is always equal to angle of reflection. इसका मतलब जितने एंगल पर ये इंसिडेंट रे यहां पर इंसिडेंट होगी, उतने ही एंगल पर ये वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, उतने ही एंगल पर वापस रिफ्लेक्ट रे हो जाएगी। और ये देखिए क्या है, ये इंसिडेंट रे, ये इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे, ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करते हैं। ये है आपका second law of reflection, second law of reflection. तो चलिए बच्चों, जो चीजें वहां पर आपको बताई गई हैं वो चीजें यहां पर लिखी गई हैं, तो उसी को आप पढ़ लीजिए, आपको समझ आ जाएगा। क्या लिखा है? Angle between the normal and the incident ray is called angle of incidence. Angle between the reflected ray and normal is known as angle of reflection. Angle of incidence is always equal to angle of reflection. Angle of incidence is always equal to angle of reflection. और यही क्या है आपका first law of, first law of reflection. जबकि यहां पर क्या है, the incident ray, the normal and the reflected ray all lie in the same plane. ये क्या है? ये है आपका second law of reflection. Second law of reflection. First law of reflection आपको समझ में आ गया है कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो हमेशा एंगल ऑफ reflection के बराबर होता है। सेकंड लॉ में ये कहा जाता है कि जो इंसिडेंट रे है, नॉर्मल है और रिफ्लेक्टेड रे है, वो सारे एक ही प्लेन में लाई करते हैं। तो बच्चों आप मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा लॉ ऑफ reflection, इसलिए आगे बढ़ते हैं हम और अब हम देखते हैं properties of image formed by a plane mirror. एक plane mirror से जो इमेज फॉर्म होती है उसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो बच्चों पहली प्रॉपर्टी तो जो इमेज फॉर्म हो रही है plane mirror से वो वर्चुअल होती है। वर्चुअल होती है यानी उस इमेज को हम किसी स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। ये सारी प्रॉपर्टीज आपने ऑलरेडी सेवेंथ में पढ़ी हुई हैं, इसलिए हम इन प्रॉपर्टीज को एक बार रिकॉल कर रहे हैं। पहली प्रॉपर्टीज होती है, पहली प्रॉपर्टी होती है कि जो इमेज फॉर्म हो रही है plane mirror से वो वर्चुअल होती है, इसका मतलब उसे हम किसी स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी में यह कहा जाता है कि जो इमेज फॉर्म हो रही है plane mirror से वो लेटरली इन्वर्टेड होती है। लेटरली इन्वर्टेड होती है मतलब जब आप मिरर में देखेंगे बच्चों तो आपका जो राइट हैंड है वो लेफ्ट में दिखेगा, आपका जो लेफ्ट हैंड है वो राइट में दिखेगा। ऐसा होता है मिरर में, आप चाहें तो अभी खड़े होकर देख सकते हैं मिरर में, ऐसा ही आपको देखने का मिलेगा। यानी राइट का लेफ्ट और लेफ्ट का राइट होना ही कहलाता है लेटरल इन्वर्जन। लेटरल इन्वर्जन जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं बच्चों, ये जो पी लिखा हुआ है plane mirror में इसकी इमेज कैसी बन रही है, उल्टी बन रही है, यानी लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट हो गया। और बच्चों यही रीजन होता है, यही रीजन होता है कि जो एम्बुलेंस होती है, एम्बुलेंस में कैसा लिखा होता है, उल्टा लिखा होता है कि यानी जब हम बैक साइड अपने जो रियर जो मिरर होता है गाड़ियों में, जब उससे देखें हम तो कैसा दिखे हमें एम्बुलेंस, सीधा दिखे। यही कारण होता है उसे हम लेटरल इन्वर्जन कहते हैं। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी होती है वो ये होती है कि जो ऑब्जेक्ट फॉर्म होता है, जो ऑब्जेक्ट फॉर्म होता है plane mirror से वो इरेक्ट होता है। इरेक्ट जो इमेज फॉर्म होती है वो इरेक्ट होती है। इसका मतलब, इरेक्ट का मतलब जो हेड है वो ऊपर ही रहेगा। ये देखिए जो हेड है पी का वो ऊपर ही है, ऐसा नहीं होगा कि हेड नीचे बन जाएगा। इसका मतलब अगर ऑब्जेक्ट कुछ ऐसा है तो इमेज भी ऐसा ही फॉर्म होगा, ऐसा इमेज फॉर्म नहीं होगा। ओके, तो इसे कहते हैं इरेक्ट, यानी जिस डायरेक्शन में, यानी ऊपर की ओर अगर एरो है तो जो इमेज फॉर्म होगी plane mirror में उसमें भी एरो जो है वो ऊपर की ओर ही होगा। अब जो अगली प्रॉपर्टी है वो ये बोलती है कि जो साइज, जो साइज होता है ऑब्जेक्ट का और जो साइज होता है इमेज का वो क्या होता है, वो सेम होता है। यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट plane mirror के सामने हम रखते हैं, उस ऑब्जेक्ट की जो इमेज फॉर्म होती है वो इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर होगा, बराबर होगा। अगली प्रॉपर्टी ये होती है कि जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट की plane mirror से और जो डिस्टेंस है plane mirror की इमेज से, ये डिस्टेंस भी इक्वल होती है। यानी plane mirror से जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा रहेगा उतनी ही दूरी पर इमेज भी फॉर्म होगी। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं बच्चों plane mirror से जब ऑब्जेक्ट इमेज फॉर्म होती है। ये आपको ऑलरेडी पता है, ये आपने सेवेंथ क्लास में पढ़ा है। यहां पर हमने रिकॉल कर लिया कि properties of image form by plane mirror क्या होती हैं, virtual, laterally inverted, erect, same size of object and same distance.
कौन सी सेम डिस्टेंस? तो plane mirror और ऑब्जेक्ट के बीच में जो डिस्टेंस होगी वही डिस्टेंस होगी plane mirror और उसके इमेज के बीच की। तो बच्चों ये प्रॉपर्टीज थी। आगे चलते हैं जिसमें हम बात करेंगे regular and diffused reflection. Regular and diffused reflection क्या होता है? तो बच्चों देखिए ध्यान से, यहां पर क्या हो रहा है, ये सब क्या है, ये सब रिफ्लेक्ट, इंसिडेंट रे हैं, ये सारी इंसिडेंट रे हैं। ओके, अब बच्चों ये जो इंसिडेंट रे हैं इनको आप देख सकते हैं, ये सारे एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल हैं, ये सारे एक दूसरे के पैरेलल हैं। इसका मतलब ये, इसका मतलब जब किसी सरफेस पर, जब किसी सरफेस पर इंसिडेंट रे इंसिडेंट हो और वो एक दूसरे के पैरेलल हो, तब, तब उस सरफेस पे इंसिडेंट होने के बाद अगर रिफ्लेक्टेड रे भी, अगर रिफ्लेक्टेड रे भी एक दूसरे के पैरेलल हो, अगर रिफ्लेक्टेड रे भी एक दूसरे के पैरेलल हो, तो इस टाइप के reflection को हम कहते हैं, इस टाइप के reflection को हम कहते हैं रेगुलर, रेगुलर या फिर डिफ्यूज्ड, रेगुलर या फिर सॉरी इसे हम कहते हैं रेगुलर reflection. यानी जब पैरेलल इंसिडेंट रे किसी सरफेस पर स्ट्राइक हो और स्ट्राइक होने के बाद वो पैरेलली ही रिफ्लेक्ट हो जाएं, तो इस टाइप के reflection को हम कहते हैं रेगुलर reflection. Regular reflection. अब ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है बच्चों? ऐसा इसलिए हो रहा है कि ये जो सरफेस है जहां पर लाइट रे इंसिडेंट हो रही है, ये सरफेस कैसी है, रेगुलर सरफेस है, यानी इसमें कोई भी इरेगुलरिटी नहीं है, ये अनइवन नहीं है, जिसकी वजह से जो रिफ्लेक्टेड रे हैं वो सारी एक दूसरे के पैरेलल है, जैसे कि इंसिडेंट रे हैं। तो ऐसा अगर reflection होता है उसे हम कहेंगे रेगुलर reflection. यानी when all the parallel rays reflected from a smooth surface are parallel, the reflection is known as regular reflection. Okay बच्चों, जो हमने लॉज ऑफ reflection पढ़ा वो हर जगह अप्लाई होता है, चाहे वो आपका plane mirror हो चाहे वो स्फेरिकल मिरर हो। तो देखिए जब लाइट रे इंसिडेंट हो रही है तो वो रिफ्लेक्ट बैक हो रही है और उनके बीच में जो एंगल होगा, यानी अगर हम यहां पे एक नॉर्मल ड्रॉ करें, यहां पे अगर हम एक नॉर्मल ड्रॉ कर दें तो जितना एंगल ये होगा उतना ही ये एंगल होगा, यानी angle of incidence is always equal to angle of reflection. Okay, angle of incidence is always equal to angle of reflection. आगे चलते हैं बच्चों, डिफ्यूज्ड या फिर इररेगुलर reflection क्या होता है, नाम से समझ में आ रहा है। देखिए बच्चों यहां पर क्या हो रहा है, ये सब क्या है, ये जो है ये सारी इंसिडेंट रे हैं, ये सारी इंसिडेंट रे हैं, और इन्हें आप देख सकते हैं कि ये जितनी भी इंसिडेंट रे हैं वो क्या है, एक दूसरे के, वो एक दूसरे के पैरेलल हैं। यानी जब किसी सरफेस पर, जब किसी सरफेस पर पैरेलल इंसिडेंट रे क्या होती हैं, इंसिडेंट होती हैं, पर उस सरफेस की इररेगुलरिटी के कारण, उस सरफेस की इररेगुलरिटी के कारण जब उस सरफेस की इरेगुलरिटी के कारण जो रिफ्लेक्टेड रे हैं वो एक दूसरे के पैरेलल ना हो। यानी ये देखिए बच्चों, ये एक रिफ्लेक्टेड रे है, ये एक रिफ्लेक्टेड रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है। ये चारों जो रिफ्लेक्टेड रे हैं बच्चों, ये क्या है? ये एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, ये एक दूसरे के पैरेलल नहीं है। यानी जब पैरेलल इंसिडेंट लाइट, जब पैरेलल इंसिडेंट लाइट किसी सरफेस पर इंसिडेंट होती है पर उस सरफेस से रिफ्लेक्ट होने के बाद वो एक दूसरे के पैरेलल ना रहें, तो इस टाइप के reflection को हम कहते हैं डिफ्यूज्ड या इररेगुलर reflection, इररेगुलर reflection. और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जिस सरफेस पर ये लाइट रे इंसिडेंट हो रही है वो सरफेस इररेगुलर है, वो सरफेस रफ है, वो स्मूथ नहीं है और रेगुलर नहीं है। यानी जब किसी स्मूथ और रेगुलर सरफेस से reflection होगा तो उसे हम कहेंगे रेगुलर reflection, और जब किसी रफ और रफ या फिर इररेगुलर सरफेस से reflection होगा उसे हम कहेंगे डिफ्यूज्ड और इररेगुलर reflection. समझ में आ गया? यानी जब लाइट रे इंसिडेंट हो रही है पैरेलली, अगर वो रिफ्लेक्ट भी हो रही है पैरेलली तो रेगुलर reflection, अगर लाइट रे पैरेलली इंसिडेंट हो रही है पर इंसिडेंट होने के बाद वो क्या हो रही है, पैरेलली रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, यानी जो भी रिफ्लेक्टेड रे हैं वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, तो उस टाइप के reflection को हम कहेंगे डिफ्यूज्ड या इररेगुलर reflection. अब बच्चों ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो इमेजेस फॉर्म होती हैं वो हमेशा रेगुलर reflection के कारण फॉर्म होती है, यानी images are formed by regular reflection, क्योंकि वहां पर जो भी लाइट रे रिफ्लेक्ट हो रही है वो एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब देखिए यहां पर ये लाइट रे रिफ्लेक्ट हो रही है, ये लाइट रे रिफ्लेक्ट हो रही है, ये पैरेलल नहीं है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे तो जिसकी वजह से जो इमेज है वो क्लियरली फॉर्म नहीं होगी। तो इसलिए images are always formed by regular reflection. आगे चलते हैं बच्चों, आगे चलते हैं। आपके लिए क्वेश्चन आ गया, एक क्वेश्चन आ गया, इसको ध्यान से देखिए और आंसर कीजिए। क्वेश्चन में ये पूछा गया है images are formed by, images are formed by, यहां पर क्या आएगा? आंसर कीजिए, यहां पर क्या आएगा? आपने सब अगर ध्यान से सुना है तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, इजीली आप इस क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे। का आंसर कीजिए, फिर चलते हैं हम आगे, आगे चलते हैं और आगे हम बात करते हैं reflected light can be reflected again. इसका मतलब एक बार जो लाइट रे रिफ्लेक्ट हो गई है, क्या वो फिर से रिफ्लेक्ट हो सकती है? क्या वो फिर से रिफ्लेक्ट हो सकती है? तो बच्चों हाँ बिल्कुल हो सकती है। कैसे होती है सर बताइए? बिल्कुल बताएंगे भाई आपको। तो देखिए बच्चों, हम इसके लिए पढ़ेंगे पेरिस्कोप। क्या होता है पेरिस्कोप बच्चों? तो पेरिस्कोप एक डिवाइस होता है जिसकी हेल्प से सबमरीन के अंदर बैठे-बैठे जो ओशियन सरफेस है उस पर क्या चीजें हैं उसको देखा जा सकता है। इसके अलावा इसका यूज होता है वॉर फील्ड में, जहां पर लड़ाइयां चलती हैं वहां पर भी क्या किया जाता है बच्चों, पेरिस्कोप का यूज किया जाता है। अब होता क्या है इसमें, तो देखिए बच्चों ये क्या है, एक ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंड्रिकल पाइप होता है, इसमें इसमें एक सिलेंड्रिकल पाइप होता है और इस सिलेंड्रिकल पाइप में बच्चों दो प्ले दो मिरर लगे होते हैं, दो मिरर लगे होते हैं। कैसे? plane mirror लगे होते हैं, दो plane mirror लगे होते हैं। ये क्या है बच्चों, ये ये एक plane mirror है, ये एक plane mirror है। अब ये जो plane mirror है कैसे काम करता है, कैसे काम करता है तो बच्चों देखिए, यहां पर अगर कोई ऑब्जेक्ट है, यहां पर अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो इस ऑब्जेक्ट से इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे ट्रेवल होके जाएगी, इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे ट्रेवल होके जाएगी, कहां पर जाएगी, तो फर्स्ट मिरर पर इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे ट्रेवल होके जाती है। बच्चों ये रहा ऑब्जेक्ट, ओके, और ये एक सिलेंड्रिकल पाइप है जिसमें दो मिरर लगे हुए हैं, दो plane mirror. ये है फर्स्ट मिरर और ये है सेकंड मिरर। इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे ट्रेवल होके जाती है, इस मिरर से टकराती है, इस मिरर से टकराएगी तो क्या होगा बच्चों, reflection होगा ना, क्योंकि हमने पढ़ा है जब plane mirror से लाइट रे जाके टकराती है तो उस लाइट रे का reflection होता है। जब यहां से लाइट रे ट्रेवल होके जाके टकराई इस मिरर से तो इस मिरर से reflection होगा और reflection होने के बाद ये लाइट रे वापस जाएगी इस मिरर पर, सेकंड मिरर पर, और सेकंड मिरर पर टकराएगी तो वापस इसका reflection होगा और ये reflection होने के बाद हमारी आंखों तक पहुंच जाएगी, हमारी आंखों तक पहुंच जाएगी, जिससे कि हम यहां पर बैठे हुए इस वाले ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं जो कि हमसे हमको डायरेक्टली विजिबल नहीं था। ये हमको डायरेक्टली विजिबल नहीं है, फिर भी हमने पेरिस्कोप की हेल्प से इसको देख लिया। यहां पर देखिए, यहां पर पेरिस्कोप बनाया गया है बच्चों। क्या है ये, एक सिलेंडर होता है, इसमें एक मिरर लगा होता है, plane mirror. ये है फर्स्ट मिरर, ये है आपका सेकेंड मिरर। जब यहां पर कोई ऑब्जेक्ट रखा होगा, जब यहां पर कोई ऑब्जेक्ट रखा होगा तो इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे ट्रेवल करते हुए जाती है, फर्स्ट plane mirror पर स्ट्राइक होती है। फर्स्ट plane mirror पर स्ट्राइक होने के बाद वो रिफ्लेक्ट बैक होती है और रिफ्लेक्टेड, ये क्या है, ये तो है इंसिडेंट रे, ये है बच्चों इंसिडेंट रे, और ये क्या है, ये है रिफ्लेक्टेड रे, क्योंकि ये plane mirror से रिफ्लेक्ट हो रही है तो ये रिफ्लेक्टेड रे वापस जाती है सेकंड मिरर पर, और सेकंड मिरर पर जब ये स्ट्राइक करती है तो ये फिर से रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो ये फिर क्या है बच्चों, ये भी एक रिफ्लेक्टेड रे ही है। और यहां पर हम इस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं, यहां पर हम इस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि जो लाइट रे एक बार रिफ्लेक्ट हुई है वो बार-बार भी रिफ्लेक्ट हो सकती है। यहां पर हमने देखा एक बार reflection हुआ, यहां पर दो बार reflection हुआ। अगर यहां पर हम फिर से एक plane mirror लगा दें तो उस लाइट रे का फिर से reflection हो जाएगा। इसका मतलब reflected light ray can be reflected again. Yes, reflected light ray can be reflected again. वो हमने देख लिया पेरिस्कोप में होता है। इसके अलावा इसके अलावा सर आप क्या एक और एग्जांपल से हमें समझा सकते हैं कि रिफ्लेक्टेड राइट लाइट जो है वो फिर से रिफ्लेक्ट हो सकती है? हाँ बच्चों बिल्कुल समझा सकता हूं, अगर आप इतना बोल रहे हैं तो एक बार फिर से बता देता हूं एक और एग्जांपल के साथ। बच्चों जब आप जब आप कटिंग करवाने जाते हैं, जब आप अपने बालों की कटिंग करवाने जाते हैं नाई की दुकान पर, तो क्या होता है बच्चों, जब आपके बालों को काट देता है वो बाल, आपकी कटिंग हो गई है, फिर आपको एक बार वो दिखाता है कि आपके बाल प्रॉपरली कटे हैं या नहीं। उसके लिए आप क्या करते हैं, फ्रंट में आपके सामने एक मिरर होता है, वहां पर आप अपने आगे के बालों को तो देख सकते हैं क्लियरली कि हाँ मेरे बाल कैसे कटे हैं, अच्छे अच्छे कटे हैं, ठीक है यहां पर तो सही है, पर पीछे कैसे कटे हैं वो कैसे देखोगे आप, वो कैसे देखोगे? तो उसके लिए क्या करता है बच्चों, नाई एक पीछे की ओर, आपके सर के पीछे की ओर एक छोटा सा मिरर लेके जाता है और उस छोटे से मिरर में आपको आपके हेड का, आपको आपके सर का बैक साइड दिखता है, बैक साइड दिखता है। तो फिर आप कहते हैं हाँ अब मेरे बाल बहुत अच्छे कट गए हैं, अब मेरे बाल बहुत अच्छे हो गए हैं। ऐसा ही करते हैं हम बच्चों। हुआ क्या, आपके सामने एक बड़ा सा मिरर लगा हुआ है, आप उस मिरर में देख रहे हैं तो उस मिरर में आपकी इमेज फॉर्म हो गई, यानी आपके चेहरे पे जो लाइट रे इंसिडेंट हो रही है वो लाइट रे आपके चेहरे से रिफ्लेक्ट होके उस मिरर पे गई, जिसकी वजह से आपका इमेज फॉर्म हो गया। अब जैसे ही नाई ने एक दूसरा मिरर वहां पर रखा, कहां पर, आपके सर के पीछे, तो क्या हुआ, वहां पर जहां पर आपकी इमेज फॉर्म हो रही थी फ्रंट मिरर से, वहां से वापस लाइट रे रिफ्लेक्ट होके आई बैक वाले मिरर पर, बैक वाले मिरर पर, और बैक वाले मिरर से वापस आपके सर से, यानी बैक से जो लाइट रे थी वो बैक वाले मिरर पर गई और वो रिफ्लेक्ट होके सामने गई। कैसे, समझ नहीं आया, कंफ्यूजन है ना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये देखिए आप यहां पर बैठे हुए हैं, आपके फ्रंट में एक मिरर लगा हुआ है, ये है बच्चों फ्रंट मिरर, और एक आपके बैक साइड में मिरर लगा हुआ है, ये है बैक मिरर। क्या होगा बच्चों, ये आपका फेस का फ्रंट है और ये आपका बैक का जो है वो आपके हेड का जो है वो बैक है, वो आपके हेड का बैक है। अब क्या होगा बच्चों, आप जब इस मिरर में देखेंगे तो यहां से लाइट रे गई, ये इंसिडेंट लाइट रे है, ये है इंसिडेंट रे, इस इस पे क्या हुआ, इस पे आपका इमेज फॉर्म हो गया इस मिरर पे, फ्रंट मिरर पर। अब ये फ्रंट मिरर क्या करेगा, इस लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, इस लाइट को इसने रिफ्लेक्ट कर दिया, यानी ये क्या है, रिफ्लेक्टेड रे है, जिसकी वजह से इस पर आपकी इमेज फॉर्म हो गई, यानी बैक मिरर पर भी आपको देखा जा सकता है आपके चेहरे को। अब क्या हुआ, बैक साइड से, बैक साइड से यहां पर लाइट रे इंसिडेंट हुई, यानी ये क्या है, इंसिडेंट रे, और ये लाइट रे इंसिडेंट हुई, तो अब क्या होगा बच्चों, बैक मिरर क्या करेगा, बैक मिरर reflection करेगा, बैक मिरर जो है बैक मिरर reflection करेगा, तो वो reflection आपको दिखाई देगा फ्रंट मिरर पर, यानी ये भी क्या है, ये भी एक रिफ्लेक्टेड रे है, यानी आपके बैक से, आपके सर के पिछले हिस्से का जो लाइट रे वहां से आई और बैक मिरर पर आई, जहां पर उसका इमेज फॉर्म हुआ बैक मिरर पर, बैक मिरर पर इमेज फॉर्म हुआ, वहां से लाइट रे का reflection हुआ जो कि फ्रंट मिरर में अब आपको दिखाई देगा। तो इस तरीके से आपको आपके पीछे का, आपके हेड के पीछे का जो कटिंग करवाई है आपने, वो आप इजीली देख पाते हैं। इसका मतलब ये ऐसा है कि जो लाइट रे है वो मल्टीपल टाइम्स रिफ्लेक्ट बैक हो सकती है। एक बार रिफ्लेक्ट हुई, फिर उसको plane mirror मिल गया तो वो फिर से रिफ्लेक्ट हो जाएगी, फिर से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं बच्चों, ये क्या है, दो मिरर रखे हुए हैं, यहां पर दो मिरर रखे हुए हैं, ये है मिरर वन और ये है मिरर टू, ये है मिरर टू। अब बच्चों यहां पर क्या हो रहा है, देखिए यहां पर एक बंदा खड़ा हुआ है, सबसे पहले मिरर वन में उसकी एक इमेज बनी, इमेज बनी तो इस इमेज का reflection आया इस मिरर पर, इस इमेज का reflection आया इस मिरर पर, तो जिसकी वजह से यहां पर इमेज बन गई, इसका reflection गया तो यहां पर इमेज बन गई, फिर reflection हुआ तो इमेज बन गई। यानी क्या हो रहा है, बार बार लाइट रे का reflection होता जा रहा है, जिसकी वजह से इसकी मल्टीपल इमेज फॉर्म हो रही है। यानी हम अब इन दो एग्जांपल्स के बाद ये क्लियरली कह सकते हैं कि जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो फिर से रिफ्लेक्ट हो सकती है, जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो फिर से रिफ्लेक्ट हो सकती है, मल्टीपल टाइम्स हो सकती है और मल्टीपल इमेज फॉर्म हो सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, आगे चलते हैं हम, ओके आगे चलते हैं हम। अब आपके लिए एक क्वेश्चन, प्यारा सा क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है what is the minimum, what is the minimum number of mirrors required for multiple image formation. यानी बच्चों अगर आपको मल्टीपल इमेज फॉर्म करनी है तो जो मिनिमम नंबर ऑफ मिरर्स हैं वो कितने होंगे, वो कितने होंगे मिनिमम नंबर ऑफ मिरर्स। तो वो कैसे बताएंगे आप, अब भी मैंने आपको बताया है, अब भी मैंने एग्जांपल से बताया है। आपकी इमेज फॉर्म हो रही थी, आप जब कटिंग की दुकान पे गए थे, आपने कटिंग करवाई थी, आपको आपके हेड का बैक देखना था, तो उसके लिए क्या हुआ, मिरर्स की रिक्वायरमेंट हुई। अब आप थोड़ा सोचिए ध्यान से और बताइए कि मिनिमम नंबर ऑफ कितने मिरर्स लगेंगे जिससे कि आप मल्टीपल इमेज फॉर्म कर सकते हैं। बच्चों मल्टीपल का मतलब क्या होता है? दो या दो से ज्यादा। मल्टीपल का मतलब बहुत नहीं होता है, मल्टीपल में सब आ जाते हैं, दो या दो से ज्यादा। तो अब थोड़ा ध्यान से सोचिए और इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए कि मिनिमम नंबर ऑफ मिरर कितने लगेंगे। ओके, चलते हैं आगे। आगे हम बात करते हैं Kaleidoscope. क्या होता है बच्चों Kaleidoscope? इसको फॉर्म कर सकते हैं हम आप घर पे। अब जो मल्टीपल इमेज फॉर्मेशन हो रहा है उसी के प्रिंसिपल पर ये वर्क करता है, उसी के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। कैसे? तो बच्चों आपको क्या करना है, तीन रेक्टेंगुलर मिरर लेने हैं, तीन रेक्टेंगुलर मिरर के टुकड़े लेने हैं, एक दो तीन। अब इन तीनों को क्या कीजिए, आपस में आप एक प्रिज्म की तरह, एक प्रिज्म की तरह ऐड कर दीजिए। तो ये तीन मिरर्स हैं जिनको आपने प्रिज्म की तरह जोड़ दिया। और क्या करना है, इनकी जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो अंदर होगी, जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो अंदर होंगी। ये है बच्चों रिफ्लेक्टिंग साइड जो कि अंदर की साइड है, और बाहर की साइड क्या होगी, पॉलिश्ड साइड होगी। तो आपने ऐसा कर लिया। अब आप एक क्या कीजिए, एक कार्डबोर्ड से एक सिलेंडर जैसा बना लीजिए शेप, एक कार्डबोर्ड लीजिए जिससे आप एक सिलेंड्रिकल शेप बना लीजिए। और ये जो सिलेंड्रिकल शेप होगा बच्चों वो इन मिरर्स से थोड़ा बड़ा होगा, वो इन मिरर्स से थोड़ा बड़ा होगा। अब जो आपने प्रिज्म बनाया है इन मिरर्स से, उस प्रिज्म को इस सिलेंड्रिकल जो कार्डबोर्ड है इसके अंदर डाल दीजिए। ऊपर क्या करिए, यहां पर एक कवर लगाइए कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड से इसको ढक दीजिए। उस कार्डबोर्ड में एक छोटा सा होल कर दीजिए, जैसा कि ये दिख रहा है आपको। इस कार्डबोर्ड में आपने एक छोटा सा होल कर दिया है। अब जो दूसरी साइड है, दूसरी साइड क्या कीजिए बच्चों, आप एक ट्रांसपेरेंट ग्लास रखिए, एक ट्रांसपेरेंट ग्लास रखिए, उस पे कुछ टुकड़े रख दीजिए। कौन से? कलर्ड पीस टुकड़े, जो बैंगल्स होते हैं, कलर्ड बैंगल्स होते हैं, उनके कुछ टुकड़े हैं, वो कलर्ड रख दीजिए। और फिर उसे एक, उसे एक सॉलिड, एक सॉलिड जो ग्लास है उससे ढक दीजिए। और इतनी स्पेस रखिए कि ये जो टुकड़े हैं वो इधर उधर मूव कर सकें, वो इधर उधर मूव कर सकें। हमने क्या किया, हमारे पास तीन कांच के टुकड़े थे, तीन plane mirrors थे, उनको हमने ज्वाइन करके एक प्रिज्म बना दिया। रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है वो अंदर होगी और जो पॉलिश सरफेस है वो बाहर होगी। फिर हमने एक कार्डबोर्ड से सिलेंडर जैसा शेप बनाया, सिलेंड्रिकल शेप में हमने इस प्रिज्म को अंदर इंसर्ट कर दिया। एक एंड पर हमने एक कार्डबोर्ड लगाया जिसमें एक छोटा सा होल कर दिया। दूसरे एंड पर हमने एक ट्रांसपेरेंट ग्लास रखा जिस पर हमने कुछ पीसेस रख दिए, टुकड़े रख दिए हमने, कलर्ड टुकड़े, और उसके ऊपर हमने एक और ग्लास से, ग्लास से हमने उसे पैक कर दिया और इतनी स्पेस छोड़ दी कि ये जो टुकड़े हैं वो मूव कर सकें। अब बच्चों जब हम इस होल में से यहां पर देखेंगे तो क्या होगा, हमें मल्टीपल इमेज फॉर्म होंगी और कलरफुल चीजें, हमें कलरफुल बैंड दिखाई देंगे। ऐसा क्यों होगा बच्चों?
क्योंकि यहां पर तीन सरफेसेस हैं, तीन सरफेसेस हैं किसकी, मिरर की। तो क्या होगा, लाइट रे का मल्टीपल reflection होगा, जिससे हमें पैटर्न्स, बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न्स दिखाई देंगे। और एक और खास बात होती है Kaleidoscope की कि एक बार जो आपको पैटर्न दिखा वो दोबारा नहीं देखने को मिलता है। Kaleidoscope का यूज करते हैं बच्चों, कौन यूज करता है, तो जो वॉलपेपर डिजाइन करते हैं, जो फैब्रिक डिजाइन करते हैं, वहां पर यूज किया जाता है आइडियाज लेने के लिए, क्योंकि वो Kaleidoscope फॉर्म करके उसमें देखते हैं तो जो कलर कॉम्बिनेशन उनको दिखता है, जो पैटर्न दिखता है, उसकी हेल्प से, उसकी हेल्प से वो नए आइडियाज सोचते हैं और नई चीजें डिजाइन करते हैं। तो आप चाहें तो इसको बना के देख सकते हैं। आपको ये दुकान पे देखा होगा, मेले में देखा होगा बच्चों, मिलता है, तो आपने हो सकता है यूज भी किया होगा। तो ये है बच्चों Kaleidoscope का फॉर्मेशन। अब यहां पर ये किस प्रिंसिपल पर वर्क कर रहा है, ये वर्क कर रहा है multiple image formation. Multiple image formation, या फिर हम कहें, हम कहें तो जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो रिफ्लेक्टेड लाइट जो है बच्चों वो बार-बार उसका reflection हो रहा है, जिसकी वजह से मल्टीपल इमेज फॉर्म हो रही है और हमें इस Kaleidoscope में बहुत ही सुंदर और प्यारा पैटर्न देखने को मिलता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा Kaleidoscope क्या है, कैसे फॉर्म होता है और इसकी वर्किंग कैसे होती है। आगे चलते हैं हम, आगे चलते हैं, बात करते हैं सनलाइट जो है बच्चों वो व्हाइट कलर की होती है या फिर कलर्ड होती है। जो सनलाइट है वो व्हाइट होती है या फिर कलर्ड होती है। इसके लिए हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। हम लेते हैं एक बाउल, हमने एक कटोरी ले ली बच्चों, हमने एक बाउल, बाउल ले लिया। हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें एक plane mirror रख देते हैं। हमने इसमें एक मिरर रख दिया, हमने बच्चों इसमें एक मिरर रख दिया और इस बाउल को हमने पानी से भर दिया। इस बाउल को, बाउल को हमने पानी से भर दिया। क्या किया बच्चों, हमने एक कटोरी ली, उसमें एक plane mirror रखा और उसको हमने पानी से भर दिया। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा करने से अब ये कटोरी जो है वो एक प्रिज्म की तरह काम करने लगेगी, वो एक प्रिज्म की तरह काम करने लगेगी। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम एक व्हाइट स्क्रीन लेंगे, हम एक व्हाइट स्क्रीन लेंगे। व्हाइट स्क्रीन लेने के बाद हम क्या करेंगे बच्चों, विंडो से या फिर हम किसी ऐसी जगह इस कटोरी और इस सेटअप को रखेंगे जहां पर सनलाइट आए, यानी सन वहां पर हो। अब क्या होगा, सन के अलावा आप किस सनलाइट आए तो क्या होगा बच्चों, जब सन से, जब सन से लाइट रे इंसिडेंट होगी इस प्रिज्म पर, इस प्रिज्म पर जो कि हमने बनाया है कटोरी, एक मिरर और पानी से, तो जब लाइट रे यहां पर इंसिडेंट होगी तो इंसिडेंट होने के बाद बच्चों क्या देखने को मिलेगा कि यहां से इस प्रिज्म से लाइट रे यहां पर इस व्हाइट सीट पर, इस व्हाइट स्क्रीन पर हमको इस कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी।
यानी हमने क्या देखा बच्चों, हमने एक बाउल लिया, उसमें एक मिरर रखा, उसको हमने पानी से भर दिया, यहां पर एक व्हाइट स्क्रीन ली। जब सन से सनलाइट इंसिडेंट होगी इस बाउल में तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद कुछ इस तरीके से हमको व्हाइट स्क्रीन पर देखने को मिलेगी। इसका मतलब बच्चों जो सन से जो लाइट आ रही है वो व्हाइट कलर की आ रही है, बट इस प्रिज्म से पास होने के बाद वो सेवन डिफरेंट कलर्स में, वो सेवन डिफरेंट कलर्स में क्या हो गई, ब्रेक हो गई, सेवन डिफरेंट कलर्स में ब्रेक हो गई। इसका मतलब जो व्हाइट लाइट होती है जो सन से आती है वो सेवन कलर से मिलके बनी हुई है, वो सेवन कलर से मिलके बनी हुई है। और बच्चों प्रिज्म से, प्रिज्म से इस व्हाइट लाइट का सेवन कलर्स में टूटना, इस फिनोमिनन को हम कहते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट, इसे हम कहते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट। इसका मतलब जब किसी प्रिज्म से सन से व्हाइट लाइट आती है तो वो इस प्रिज्म को पास करके जब निकलती है तो वो सेवन कलर्स में टूट जाती है और इस फिनोमिनन को हम कहते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट। इसका मतलब बच्चों जो व्हाइट जो सन से लाइट आ रही है वो कौन से कलर की है, व्हाइट कलर की है, बट वो सेवन कलर से मिलके बनी हुई है, वो सेवन कलर से मिलके बनी हुई है। और वो कलर कौन से होते हैं, ये आपको देखने को मिल रहे हैं, जिन्हें हम कहते हैं विबग्योर, विबग्योर। ये बच्चों violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये हैं आपके सेवन कलर जिनसे मिलके व्हाइट लाइट बनी होती है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा सन से जो लाइट आती है वो व्हाइट होती है या कलर्ड होती है। आगे चलते हैं बच्चों, ये देखिए एक बार फिर से, ये एक प्रिज्म है, ग्लास प्रिज्म है जिससे व्हाइट लाइट आ रही है सन से, पर जैसे ही वो प्रिज्म से बाहर निकलती है वो अपने सेवन कंपोनेंट कलर में ब्रेक हो जाती है और वो कलर ये होते हैं red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet, जिसमें सबसे नीचे वॉयलेट कलर होता है और सबसे ऊपर होता है रेड कलर, सबसे ऊपर होता है रेड कलर। अब बच्चों यहां पर आप देख सकते हैं रेड कलर जो है वो कम डेविएट हो रहा है, वो कम डेविएट हो रहा है। इसी वजह से जो डेंजर सिग्नल होते हैं वो रेड कलर के यूज किए जाते हैं, क्योंकि रेड कलर ज्यादा लंबी दूरी तक जा सकता है बिना डेविएट हुए। तो ये है बच्चों सन के बारे में इंफॉर्मेशन कि सन से जो लाइट आ रही है वो व्हाइट होती है, कलर्ड होती है। वो लाइट तो व्हाइट होती है, पर जैसे ही वो प्रिज्म से पास होती है वो सेवन कलर्स में टूट जाती है, क्योंकि वो व्हाइट लाइट इन सेवन कलर से मिलके बनी हुई होती है। ओके, इन सेवन कलर से मिलके बनी हुई होती है। आगे चलते हैं बच्चों, आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे what is inside our eyes. हमारी आंखों में क्या होता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है और कैसे वर्क करता है। बच्चों क्यों बात करेंगे हम आंखों की भाई?
बच्चों हम यहां पर पढ़ रहे हैं लाइट, तो क्या हम सिर्फ लाइट की हेल्प से चीजों को देख पाते हैं? नहीं, उसके लिए हमारी आईज का प्रॉपर फंक्शनिंग भी जरूरी है। अगर आईज प्रॉपर फंक्शन करेंगी तभी हम चीजों को देख पाएंगे और अपने आसपास चीजों को बहुत सुंदर सुंदर खूबसूरत चीजों को हम रिकॉग्नाइज कर पाएंगे। यानी आईज हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंसरी ऑर्गन है जिसकी वजह से हम अपने आसपास की दुनिया को देखते हैं। तो इस वजह से हम पढ़ते हैं हमारी आईज के बारे में, उसका स्ट्रक्चर क्या है, कैसे वर्क करता है और आईज की केयर कैसे की जाती है। तो बच्चों आईज में कुछ कंपोनेंट होते हैं, कुछ चीजें होती हैं, जैसे कॉर्निया होता है बच्चों। कॉर्निया का काम क्या होता है बच्चों? कॉर्निया एक ट्रांसपेरेंट स्फेरिकल मेम्ब्रेन होता है जो कि हमारे आई को, आउटर आई को प्रोटेक्ट करता है। कॉर्निया के जस्ट पीछे होता है बच्चों आइरिस, जो कि एक डायफ्राम होता है, वो कॉर्निया और लेंस के बीच में होता है। अब बच्चों आपने देखा होगा, आपने सुना होगा बहुत से लोगों की किसी की आंखें भूरी होती हैं, किसी के ग्रीन, किसी की नीली होती हैं। ये क्यों होती है? क्योंकि बच्चों उनके आइरिस का जो कलर होता है वो चेंज होता है। तो आइरिस का कलर चेंज होने की वजह से जो आंखों का कलर है वो ग्रीन, ब्राउन या फिर ब्लू होता है। बच्चों आइरिस के बीच में एक छोटा सा होल होता है जिसे हम कहते हैं प्यूपिल, और आइरिस क्या करता है, हमारी आंखों में कितनी लाइट जाएगी वो ये आइरिस डिसाइड करता है, यानी आइरिस कंट्रोल करता है हमारी आईज में कितनी लाइट एंटर होगी। फिर उसके बाद आता है आई लेंस। सबसे पहले कॉर्निया, फिर आइरिस और उसके पीछे होता है आई लेंस। आई लेंस क्या होता है बच्चों? एक ट्रांसपेरेंट जेली लाइक मटेरियल होता है जो कि हमारी आंखों पर जो भी लाइट इंसिडेंट होती है उसको फोकस करता है back side of the eye, जो कि होता है रेटिना। रेटिना की बैक साइड, बैक सरफेस पर लाइट को फोकस करता है आई लेंस, और इस आई लेंस को उसकी पोजीशन में रखे रख, रखने का काम करता है सिलियरी मसल्स, जो कि आई लेंस को उसकी पोजीशन पर होल्ड करके रखता है। तो ये बच्चों सबके फंक्शन है। अब जब सबसे पहले क्या होता है, कॉर्निया से लाइट रे जाती है अंदर, आइरिस उसको कंट्रोल करता है कितनी लाइट रे एंटर होगी। आइरिस से लाइट होते हुए जाती है आई लेंस पर, आई लेंस क्या करता है, उस लाइट रे को एडजस्ट करके रेटिना पर इमेज फॉर्म करता है, और रेटिना पर बहुत सारे सेंसरी ऑर्गन होते हैं जो कि सेंस करते हैं कि क्या इमेज फॉर्म हुई है, और उस इंफॉर्मेशन को ऑप्टिक नर्व के थ्रू वो ब्रेन तक पहुंचा देते हैं, जहां पर ब्रेन हमारा उस इमेज को पढ़ता है, उसको, उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेता है और फिर हमें बताता है कि ये क्या चीज है, ये क्या चीज फॉर्म हुआ है। ओके, तो कुछ इस तरीके से हमारी जो आई है वो वर्क करती है। देखते हैं बच्चों, इसका हम डायग्राम देखते हैं। ये देखिए, यहां पर सबसे पहले जो आई है जो हमारे बच्चों, यहां पर लाइट रे आती है, वो कॉर्निया के थ्रू आइरिस से होते हुए लेंस पर जाती है। लेंस क्या करता है, उस लाइट रे को एडजस्ट करके रेटिना पर इमेज का फॉर्मेशन करता है। रेटिना पर बहुत सारे सेंसरी ऑर्गन होते हैं, वो ऑर्गन सेंस करके ऑप्टिक नर्व्स के थ्रू वो इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन तक पहुंचाते हैं और हमारा ब्रेन रिकॉग्नाइज करता है कि ये क्या चीज है, ये क्या ऑब्जेक्ट है जो कि हमारी आंखों पे इसकी इमेज फॉर्म हो रही है। तो बच्चों ये है आई का स्ट्रक्चर, कुछ इस तरीके से हमारी I work करती है। अब क्या होता है बच्चों कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पास की चीजें पढ़ने में दिक्कत होती है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें दूर की चीजें देखने में दिक्कत होती है, और विथ एज भी क्या होता है कि जो हमारी आई की इफिशियंसी है वो घटने लगती है, घटने लगती है। तो हमें आखिर ऐसा क्या करना चाहिए, क्या ध्यान रखना चाहिए जिससे हम अपनी आंखों को स्वस्थ रख सकें, हमें क्या खाना चाहिए, हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, वो अभी हम देखेंगे, हमने अपने आंखों की केयर कैसे करनी चाहिए। ओके बच्चों, तो सबसे पहले कि अगर हमें जो डॉक्टर है वो सजेस्ट करता है कि आप चश्मा लगाइए, आप स्पेक्टिकल्स लगाइए, तो हमें सुटेबल स्पेक्टिकल्स लगाने चाहिए जिससे कि हम अपनी आंखों को प्रोटेक्ट करें हार्मफुल लाइट से। जैसा कि अभी आप लोग बच्चों बहुत देर देर तक फोन चलाते हैं, आप लैपटॉप पे पढ़ते हैं, तो क्या होता है उससे जो हार्मफुल लाइटेज होती हैं वो हमारी आंखों तक आती हैं, जो कि हमारी आंखों को इफेक्ट करती हैं। इस वजह से हम क्या करते हैं, सुटेबल जो भी चश्मे होते हैं जो कि उन हार्मफुल लाइट से हमारी आंखों को बचाए, वो हमें यूज करने चाहिए on the recommendation of doctor. क्या होता है बच्चों, जब लाइट बहुत इनसफिशिएंट होती है, कम लाइट में हम पढ़ते हैं चीजों को, तो उसकी वजह से हमें हेडेक होने लगता है, हमें आई स्ट्रेन होने लगता है। तो हमें इनसफिशिएंट लाइट में कभी भी चीजों को नहीं देखना चाहिए और ना ही एक्स्ट्रा लाइट में। जब बहुत बड़े सोर्स से लाइट रे आती है और अगर हम उसे हम डायरेक्ट देखते हैं तो हमारी आंखों को डैमेज होने का खतरा होता है। जैसे कि सन को हमें डायरेक्टली नहीं देखना चाहिए, वो बहुत पावरफुल एक सोर्स है, लाइट सोर्स, जिससे लाइट रे अगर हम डायरेक्टली देखेंगे तो वो हमारे रेटिना को इंजर कर सकता है। इस वजह से हमें बचना चाहिए, हमें लाइट सोर्स को डायरेक्टली नहीं देखना चाहिए। बच्चों अगर हमारी आंखों में कुछ अगर डस्ट पार्टिकल चले गए तो हमें उसे रब करने की जगह पानी से वॉश करना चाहिए, यानी हमें पानी से धोना चाहिए, क्योंकि अगर हम रब करते हैं तो वो ज्यादा हमारी आंखों के लिए बेकार होता है। तो इस वजह से अगर आपकी आंखों में कोई कचरा चला गया है तो आप उसे पानी से धो लीजिए, जिससे कि वो बाहर आ जाएगा। तो कुछ ये तरीके होते हैं जो कि आपको नॉर्मली पता है हमें ये करने चाहिए, बट हम जनरली करते नहीं है। ओके, इसके बाद ये तो बात हो गई कि हम आउटर वर्ल्ड से हम अपनी आंखों को कैसे बचा सकते हैं, धूल नहीं जानी चाहिए, उसके लिए हमें चश्मे लगाना चाहिए।
हमें ध्यान रखना चाहिए कि कोई कंकड़ कुछ चीजें ना जाए हमारी आंखों में। उसके अलावा हमें प्रॉपर डाइट लेना चाहिए, क्योंकि बच्चों हमारी जो आई है उसको कुछ चीजें चाहिए होती है, जैसे विटामिन ए। अगर विटामिन ए हमारी डाइट में नहीं होगा तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगी, यानी रात में नहीं दिखेगा, जिसे हम रतौंधी बोलते हैं। तो हमें ऐसी डाइट लेनी चाहिए जिसमें विटामिन की क्या हो, प्रचुर मात्रा हो, यानी हमें विटामिन लेना चाहिए। तो विटामिन ए की डिफिशियंसी ना हो हमारी बॉडी में, हमें इस तरह की डाइट को फॉलो करना चाहिए। हमें कैरेट खाना चाहिए, हमें पालक खाना चाहिए, जैसा कि आप लोगों ने सुना है मम्मी बोलती हैं पालक खाना चाहिए, कैरेट खाना चाहिए, इससे हमारी आंखों की जो रोशनी होती है, या फिर बात करें हम कि हमारी जो आंखों के लिए रिक्वायर्ड चीजें होती हैं वो मिलती हैं, जिससे कि हम हमारी आंखों की ध्यान रख पाते हैं, केयर होती है और हम प्रॉपरली चीजों को देख पाते हैं। तो हमें ये सब चीजें करनी चाहिए, अपनी आंखों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर आंखें नहीं होंगी, अगर आईज नहीं होंगी बच्चों, अगर वो प्रॉपरली वर्क नहीं होंगी, वर्क नहीं करेंगी, तो बहुत ही प्रॉब्लम होगी हमें चीजों को देखने पढ़ने के लिए। ओके, तो ये थे कुछ तरीके जिनको फॉलो करके हम अपनी आंखों का ध्यान रख सकते हैं। अब आगे चलते हैं और हम बात करते हैं बच्चों ब्रेल सिस्टम के बारे में। लुई ब्रेल ये क्या है बच्चों? तो बहुत से लोग ऐसे दुनिया में हैं जो कि विजुअली क्या होते हैं, इम्पेयर्ड होते हैं। बहुत से लोग होते हैं जिनका विजन कम होता है, बहुत कम देख पाते हैं, और बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कि कुछ भी नहीं देख पाते हैं, यानी वो कुछ नहीं देख सकते हैं। वो बाय बर्थ ऐसा हो सकता है, या फिर हो सकता है कि किसी इंजरी या फिर एक्सीडेंट के कारण, किसी बीमारी के कारण उनके आंखों की जो रोशनी है वो चली गई। तो ऐसे लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए लुई ब्रेल, जो कि खुद एक विजुअली इंपेयर्ड पर्सन थे, उन्होंने एक सिस्टम बनाया, ब्रेल सिस्टम, जिसकी हेल्प से विजुअली इंपेयर्ड लोग पढ़ सकते हैं चीजों को, जिसमें बच्चों टोटल 63 डॉट्स हैं, टोटल 63 डॉट्स हैं। कुछ ऐसे जैसे यहां पर सी को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ए को ऐसे, टी को ऐसे, एंड कॉमा को इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है। तो टोटल बच्चों 63 डॉट्स हैं, जिसमें मैथमेटिकल लैंग्वेजेस और साइंटिफिक नोटेशंस हैं। तो बच्चों जो विजुअली इंपेयर्ड लोग होते हैं वो इन सारे नोटेशंस को टच करके इनको याद करते हैं, क्योंकि ये जो नोटेशंस है बच्चों ये उठे हुए होते हैं, ये कुछ उठे हुए होते हैं। तो जब इन पे फिंगर्स वो फेरते हैं, टच करते हैं, तो सेंस करके वो इनको रिकॉग्नाइज करते हैं। तो सबसे पहले एक एक वर्ड्स को याद किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है उनको टच करके। फिर धीरे धीरे बच्चों जो स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं उनको सीखा जाता है, और फिर इन सारे वर्ड्स को मिला के कॉम्बिनेशन करके सेंटेंस फॉर्मेशन किया जाता है बच्चों। जैसे कि सी ए है, तो सबसे पहले सारे अल्फाबेट जो भी हैं 63 डॉट्स वो सिखाए जाते हैं उन लोगों को सेंस करके। वो बार बार उन चीजों पे उंगलियों को फेरते हैं, सेंस करते हैं, उन्हें याद कर लेते हैं। तो बच्चों सी के लिए कुछ ऐसा है कि ऊपर दो डॉट होंगी, फिर दो लाइन, फिर दो लाइन, फिर ए के लिए एक डॉट, फिर एक लाइन, फिर दो लाइन, फिर दो लाइन। तो ऐसे ही सारे पैटर्न्स बने हुए हैं। अब बच्चों क्या होता है कि जब ए सी ए टी सारे आपको याद हो गए हैं, तो इन्हें एक साथ इन सारे डॉट्स को एक साथ लिख दिया गया, इन सारे कैरेक्टर्स को एक साथ लिख दिया गया। तो जो विजुअली इंपेयर्ड पर्सन होगा, अब उसे चीजें याद है तो वो इस पे अपनी उंगलियों को ऐसे फेरेगा, अपनी उंगलियों को फेरेगा और उससे समझ जाएगा कि क्या लिखा हुआ है, कैट लिखा हुआ है। तो कुछ ये तरीका होता है बच्चों जिससे कि विजुअली इंपेयर्ड पर्सन एक दूसरे से बातें भी कर सकते हैं, वो बातें करने का भी उनके पास तरीका होता है और इसके अलावा वो चीजों को पढ़ भी सकते हैं, वो पढ़ भी सकते हैं ब्रेल सिस्टम की हेल्प से। तो बच्चों लुई ब्रेल जो कि खुद एक विजुअली इंपेयर्ड थे, जब उनको लगा कि मेरे जैसे और भी लोग होंगे दुनिया में जो कि चीजों को पढ़ लिख नहीं समझ पाते, समझ नहीं पाते हैं, तो उनके लिए इन्होंने ब्रेल सिस्टम बनाया जिसमें ये सारी चीजें इंक्लूड की। और अब बच्चों आपने देखा होगा कि बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जहां पर ब्रेल सिस्टम में भी चीजें लिखी होती हैं, यानी अगर विजुअली इंपेयर्ड पर्सन वहां पर जाते हैं तो वो टच करके चीजों को पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। तो बच्चों इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। बहुत से लोग ऐसे दुनिया में हैं जिनको इस सिस्टम की जरूरत से, इस सिस्टम की हेल्प से वो अब पढ़ पाते हैं। तो बच्चों ये था हमारा आज का लेक्चर, ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने लाइट के बारे में डिस्कस किया, लाइट क्या प्रॉपर्टी क्या होती है, हमने लॉज ऑफ reflection देखे, Kaleidoscope देखा, मल्टीपल इमेज फॉर्मेशन देखा। उसके अलावा बच्चों हमने ह्यूमन आईज के स्ट्रक्चर, वर्किंग और उसकी केयर के बारे में पढ़ा और एट द एंड बच्चों हमने ब्रेल सिस्टम के बारे में पढ़ा। तो बच्चों ये जो भी चीजें आपके class 8 science के लाइट चैप्टर में थी वो सारी चीजें हमने इन डिटेल कवर कर ली हैं। अब बच्चों आप ध्यान से पढ़िए, इसको समझिए और मजे करते रहिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिए।